नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Moto G5G vs Realme X7 Pro का Full Depth Comparison करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Moto G5G में 6.54 इंच जबकी Realme X7 Pro में 6.33 इंच की लेंथ मिलती है जोकी Moto G5G से कम है बात करें तो Moto G5G में 3 इंच जबकी Realme X7 Pro में 2.96 इंच की विड्थ मिलती है जोकी Moto G5G से कम है बात करें थिकनेस की तो Moto G5G में 0.39 इंच जबकी Realme X7 Pro में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Moto G5G में 212 ग्राम्स जबकी Realme X7 Pro में 184 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Moto G5G में LTP-S LCD जबकी Realme X7 Pro में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Moto G5G में 6.7 इंचर जबकी Realme X7 Pro में 6.55 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio Moto G5G में 85.74 प्रतिशत जबकी Realme X7 Pro में 85.66 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Moto G5G में 393 प्रति इंच जबकी Realme X7 Pro में 402 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Moto G5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera देखने को मिलता है और Realme X7 Pro की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Mono Camera देखने को मिलता है बात करे विडियो कैमरा की तो Moto G5G में 8 डिफरेंट टाइब के फीचर्स मिल जाते है और Realme X7 Pro की बात करें तो उसमें 10 डिफरेंट टाइब के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें front कैमरा यानि की selfie कैमरा की तो Moto G5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते हैं और Realme X7 Pro में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 8 different features मिलते हैं अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Moto G5G में Adreno 619 जबकी Realme X7 Pro में Mali G77 MC9 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Moto G5G में Qualcomm Snapdragon 750G और Realme X7 Pro में MediaTek Dimensity 1000 Plus MT6889Z मिलता है बात करें RAM की तो, Moto G5G में 6GB जबकी Realme X7 Pro में 8GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में सेम ही 128GB storage मिलती है expandable memory की बात करें तो, Moto G5G में up to 1TB जबकी Realme X7 Pro में नहीं है operating system दोनों phone में Android V10 Q देखने को मिलती है बातरी, Moto G5G में 5000 mAh जबकी Realme X7 Pro में 4500 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो, दोनों phone में सेम ही दो colors option देखने को मिलते हैं सब information देखने के बात करें प्राइस की तो Moto G5 G6 GB RAM 128 GB storage के साथ 22,990 रूपीस में मिल जाता है और बात करें Realme X7 Pro की तो वो 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 26,999 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्राइन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Moto G5 G में 3 फायदे और शून नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme X7 Pro की तो उसमें 8 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में Realme X7 Pro आगे है मेन कामरा में Realme X7 Pro आगे है फ्रन्ट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Realme X7 Pro आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M51 है जो की 18,149 रुपे में मिलता है दूसरा Realme 7 Pro है जो की 17,599 रुपे में मिलता है तीसरा Samsung Galaxy M31 है जो की 18,499 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme X7 है जो की 17,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना